में आपको जो है कीलेस एंट्री मिलती है क्योंकि ये gaza edition का सीवीटी ट्रांसमिशन है। अब आप सोच रहे होंगे कि ये सीवीटी क्या होता है। ज़्यादा बड़ी लगती है, अंदर से बैठ के आप देखेंगे तो पूरा एसयूवी वाला फील आता है, केवल सब कॉम्पैक्ट तो बट सिर्फ नाम ही उतना पता नहीं चल रहा है।
सीवीटी का मतलब कंटिन्यू
बट अगर व्हाइट कलर लेंगे तो आपको पता चलेगा कि 360 आपको जो है
हो जाती है अनलॉक। मतलब फीचर चेक करो भाई, इस वाले मॉडल से आपको बहुत सारे फीचर मिलते हैं। अभी तो शुरुआत है, आगे के देखते जाओ।
एंड यहाँ पर देंगे तो कोई भी आपको की पॉइंट वगैरह नहीं देखने को मिलता है, क्योंकि इसमें मिलता है।
फोकस किया है क्योंकि सारे फीचर जो है ना ड्राइवर की तरफ ज़्यादा फोकस दिख रहे हैं। और ये क्या है, बहुत लोगों को तो पता ही नहीं होगा कि एल का मतलब क्या है। तो इसका मतलब होता है लोवेस्ट। जब
निशान की मैग्नाइट में काफ़ी सारे कंफ्यूजन है कि कौन सा वेरिएंट लेना चाहिए, कौन सा वेरिएंट नहीं लेना चाहिए, कौन सा वेरिएंट ज़्यादा VALUE FOR MONEY है, प्राइसिंग के हिसाब से किसमें क्या क्या फीचर्स मिलते हैं, क्या चेंजेस हैं। इसीलिए आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Nissan magnite के CVT gaza edition variant के बारे में। सो आज बात करेंगे कि इसमें ऐसा क्या मिलता है जो इसको as compare to other variants बनाता है different and value for money का। सो बिना देरी के स्टार्ट करते हैं वीडियो, बट उससे पहले आप मेक श्योर कर लीजिए कि आपने Dpk MotoWorld चैनल को सब्सक्राइब कर रखा है, नहीं तो इन फ्यूचर आप बहुत सी न्यू कार एंड बाइक्स की अपडेट को मिस करने वाले हैं। देखो, एक होता है बेस मॉडल जिसको हम बोलते हैं एक्सी, ये व्हाइट वाला है। उसके बाद आता है एक्सेल सेकंड वेरिएंट, उसके बाद आता है ये ब्लैक वाला gaza edition. इस कार में आपको जो है कीलेस एंट्री मिलती है क्योंकि ये gaza edition का सीवीटी ट्रांसमिशन है। अब आप सोच रहे होंगे कि ये सीवीटी क्या होता है।
सीवीटी का मतलब कंटिन्यूअस वेरिएबल ट्रांसमिशन होता है। ये एक ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन होता है। इसमें जो है ना गियर की जगह पुली और सीट बेल्ट का इस्तेमाल होता है। अरे मोटा मोटा ये समझ लो कि सीवीटी इंजन जो होता है वो ऑटोमेटिक कार के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है, क्योंकि इसमें ज़्यादा अच्छी फ्यूल इकोनॉमी मिलती है, स्मूथ राइड और ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी भी इसके इंजन में देखने को मिलती है।
इस कार में बहुत से VALUE FOR MONEY फीचर्स मिलते हैं, जैसे touch infotainment system, 360 camera, keyless entry और म्यूजिक लवर के लिए भी काफ़ी अच्छा सिस्टम मिलता है, उसके बारे में बात करेंगे। बट सबसे पहले बात करेंगे इसके लुक्स एंड फ्रंट प्रोफाइल के बारे में। लुक वाइज देखा जाए तो one of the best looking SUV में से एक है। प्रॉपर क्रोम ट्रीटमेंट मिलता है, सामने से ये हैवी तो है ही, प्लस स्टाइलिश भी काफी लगती है। जैसा कि मैंने इसके बेस मॉडल में बताया था कि Nissan magnite के टॉप वेरिएंट में ही ओनली आपको एलईडी प्रोजेक्टर हेडलैम्प मिलते हैं, बाकी सब में आपको ओनली हैलोजन हेडलाइट सेटअप ही मिलेगा। यहाँ पर आपको जो है इसकी लो बीम हाई बीम का सेटअप मिल जाता है, यहाँ पर इंडिकेटर की पोजीशनिंग मिल जाती है और कुछ इस तरीके से बड़ा सा क्रोम का ट्रीटमेंट यहाँ पर आपको प्रॉपर देखने को मिलता है। नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको कोई भी फॉग लैंप वगैरह नहीं मिलेगा, आप जो है एसेसरीज के साथ लगवा सकते हैं। देखो इसके बेस वेरिएंट में आपको जो है ब्लैक स्किड प्लेट मिलेगी, बट आप जैसे उसके ऊपर बढ़ेंगे तो यहाँ पर आपको सिल्वर फिनिशिंग के साथ इसकी स्किड मिलेगी। बाकी इसकी ग्रिल की बात की जाए तो ये आपको मिलती है हनी कॉन्ग डिजाइन में, कुछ इस तरीके की क्रोम ट्रीटमेंट यहाँ पर आपको मिल जाती है, साथ ही बड़ा सा लोगो आपको दिया गया है कुछ इस तरीके का। प्राइसिंग की बात की जाए तो एक्स शोरूम इन लखनऊ पड़ती है इसकी नौ लाख चौरासी हजार। बाकी ऑन रोड के लिए आपको वीडियो में लास्ट तक बने रहना पड़ेगा। फ्रंट वाइज देखा जाए तो ज्यादा कुछ चेंजेस देखने को नहीं मिलते हैं, सेम डिजाइन मिलता है, बट ब्लैक कलर के साथ ये कार बहुत ही ज्यादा खूबसूरत मिलती है। इसके बोनट एरिया पे आएंगे तो यहाँ पर आपको कुछ एरोडायनामिक का वर्क देखने को मिलेगा। इसमें डुअल मिलते हैं वॉशर, डुअल में जाते हैं वाइपर।
बेस मॉडल से ही इसकी रूफ रेल्स स्टार्ट हैं, बट इस वाले मॉडल्स में आपको जो है यहाँ पर शार्क फिन एंटीना देखने को मिलेगा। सो अब बात करते हैं इसकी साइड प्रोफाइल के बारे में। इसकी जो लेंथ की बात करें तो ये तीन हज़ार नौ सौ चौरानवे एम एम है। विड्थ इसकी में जो है सत्रह सौ अट्ठावन एम की है। हाइट इसकी पंद्रह सौ बहत्तर एम एम की है। व्हील बेस में आपको पच्चीस एम एम का मिलता है। ग्राउंड क्लियरेंस में दो सौ पाँच एम एम की है। कर्वेट नाइन्टी थ्री के जी का है। बाकी ये कार जो है ना देखने में इतनी ज़्यादा बड़ी लगती है, अंदर से बैठ के आप देखेंगे तो पूरा एसयूवी वाला फील आता है, केवल सब कॉम्पैक्ट तो बट सिर्फ नाम ही दे दिया है। व्हील की बात की जाए तो स्टील के मिलने वाले हैं विथ हब कैप एंड सोलह इंचेस इनका साइज रहने वाला है। टायर प्रोफाइल की बात की जाए तो ट्यूबलेस मिलते हैं, one ninety five sixty R seven की प्रोफाइल रहने वाली है। और इसमें आपको स्प्रिंग लोडेड सस्पेंशन देखने को मिलते हैं जो ऑफ रोडिंग में राइडर की राइड को काफ़ी हद तक स्मूथ बना देंगे। ब्लैक मैट फिनिशिंग के साथ इसकी क्लैडिंग दी गई है। ब्लैक कलर में उतना पता नहीं चल रहा है, बट अगर व्हाइट कलर लेंगे तो आपको पता चलेगा कि 360 आपको जो है क्लैडिंग देखने को मिलेगी कुछ इस तरीके से।
यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर भी आपको जो है क्लैडिंग मिल जाती है, जिसके ऊपर में ब्लैक कलर से ही NISSAN magnite की ब्रांडिंग यहाँ पर मिल जाती है, जो कि देखने में काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लगती है। साइड मिरर्स की बात की जाए तो ये ब्लैक ग्लॉसी फिनिशिंग के साथ इसमें मिलते हैं, बट इससे नीचे के वेरिएंट में आप जाएंगे तो वहाँ पर आपको ओनली ब्लैक मैट फिनिशिंग में ही मिलते हैं। बाकी वो आपको हैंड से एडजस्ट करना पड़ेगा, बट इसमें आपको ये फुल्ली इलेक्ट्रिकल मिलते हैं, तो हाथ से एडजस्ट करने की आपको कोई भी ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है। क्रोम के डोर हैंडल्स आ जाते हैं इसमें, जिसमें यहाँ पर आपको जो है पार्किंग सेंसर मिलता है और ये दोनों तरफ दिया गया कुछ तरीके से पुश करेंगे तो ये हो जाती है लॉक, दोबारा से पुश करेंगे तो ये हो जाती है अनलॉक। मतलब फीचर चेक करो भाई, इस वाले मॉडल से आपको बहुत सारे फीचर मिलते हैं। अभी तो शुरुआत है, आगे के देखते जाओ। ब्रेकिंग सिस्टम की बात की जाए तो रियर में ओनली ड्रम ब्रेक का ऑप्शन मिलता है, बट फ्रंट में मिल जाता है डिस्क ब्रेक। इसके रियर सस्पेंशन की बात करें तो twin tube telescopic shock absorbers मिलते हैं।
इसके बैक की तरफ आएंगे तो यहाँ पर आपको अच्छा खासा स्पॉइलर मिल जाता है, इसमें वॉशर, डिफॉगर वगैरह मिल जाते हैं और ये सब चीज़ें ना इसके बेस वेरिएंट से ही आपको मिल रही है। मतलब समझो ना कितनी VALUE FOR MONEY कार है ये। रियर टेल लाइट की बात की जाए तो ये मिलती है हेलोजन में with indicator and reverse light के साथ। नीचे आएंगे तो यहाँ मिलती है टर्बो की ब्रांडिंग। टर्बो से तो मतलब आप समझ ही रहे होंगे। NISSAN magnite के इस gaza edition में आपको ओनली वन लीटर का सिंगल टर्बो पेट्रोल इंजन ही मिलता है और फिगर्स काफ़ी अच्छा मिलता है, इसके बारे में बात करेंगे। इसके रियर में एक दो तीन चार पार्किंग सेंसर्स मिल जाते हैं। निशान का लोगो, मैग्नाइट की क्रोम फिनिशिंग के साथ ब्रांडिंग मिल जाती है। साइड में CVT और यहाँ इसकी नंबर प्लेट रहने वाली है। कुछ तरीके से कैमरे की प्लेसमेंट यहाँ पर आपको मिल जाती है। साथ ही जो है इसके रिफ्लेक्टर्स दो ठो दिए गए हैं कुछ इस तरीके से, और नीचे इसका बम्पर आपको मैट ब्लैक फिनिशिंग के साथ रहेगा। कुछ इस तरीके से मिलता है इसका एग्जॉस्ट और कुछ तरीके की नीचे इसकी बॉडी रहने वाली है। ये तो हो गई इसके एक्सटीरियर की बात। अब चेकआउट करो भाई सेगमेंट के सबसे बड़े बूट की। 336 लीटर का यहाँ पर आपको जो है इसका बूट स्पेस देखने को मिल जाता है। साथ ही जो सीट है ये 40-60 रेशियो में स्प्लिट हो जाती है। यहाँ पर लीवर मिलता है, इनको फोल्ड करिए आगे, देन आपको जो है 600 लीटर तक आपकी स्पेस में देखने को मिल जाती है। तो अच्छा खासा आप यहाँ पर सामान आराम से रख सकते हैं आप अगर दो लोग ड्राइव कर रहे हैं। साथ ही पार्सल ट्रे आपको इसमें नहीं मिलती, वो आपको
अलग से लगवानी पड़ेगी। यहाँ पर आपको कुछ तरीके से मिलती है इसकी मैट। इसके नीचे चेकआउट करेंगे तो यहाँ पर मिलता है रेड कलर का स्पेयर व्हील, जिसका साइज रहने वाला है 14 इंचेस, मतलब बाहर आपको 16 इंचेस एंड अंदर आपको 14 इंचेस का स्पेयर व्हील मिलता है। सो इसको करते हैं बंद एंड चलते हैं इसके रेयर कैबिन की तरफ। वहाँ पर आपको क्या कुछ फीचर्स देखने को मिलते हैं एंड क्या कुछ स्पेसिंग आपको यहाँ पर देखने को मिलती है। 2500 इसका व्हील बेस है तो आपको अच्छी खासी स्पेस मिल जाएगी। यहाँ पर इसका जो है फ्यूल फिलर कैप दिया गया है, 40 लीटर फ्यूल कैपेसिटी इसमें आपको मिलती है। क्रोम के यहाँ पर डोर हैंडल्स मिल जाते हैं इसके रेयर में। सबसे पहले बात करेंगे इसके डोर पैड्स के बारे में, जो मिलते हैं ट्रिपल टोन फिनिशिंग के साथ, जैसे ऊपर में मैट ब्लैक फिनिशिंग, यहाँ पर सिल्वर का टच एंड कुछ इस तरीके से फैब्रिक टच भी इसमें दिया गया है। म्यूजिक लवर्स के लिए Nissan magnite के इस gaza edition में आपको JBL के साउंड मिलते हैं, जो कि बहुत ही तगड़ा साउंड प्रोड्यूस करते हैं। यहाँ पर बॉटल के लिए स्पेस मिल जाती है, विंडो ओपन क्लोज करने के लिए यहाँ पर क्लोज एंड यहाँ पर लॉक अनलॉक के लिए एक लीवर मिल जाता है, जो कि ओल्ड स्कूल टाइप रहने वाला है।
रियर कैबिन की सीट्स की बात की जाए तो ये मिलती हैं फैब्रिक टच के साथ, जिसमें आपको ब्लैक एंड सिल्वर कलर मिलता है। साथ ही इसमें दो हेडरेस्ट मिलते हैं जो कि फुल्ली एडजस्टेबल हैं। तीन भी दे देते तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं, क्योंकि बहुत स्पेस दी गई है, सीट बेल्ट वगैरह मिलती है। साथ ही इसमें जो है इसके रियर में आपको कोई भी एयर बैग वगैरह नहीं मिलते हैं। बैठ के चेकआउट करें तो यहाँ पर कुछ इस तरीके का मुझे लेग स्पेस मिलता है। मेरी हाइट फाइव नाइन है तो मुझे नी रूम भी काफ़ी अच्छा खासा यहाँ पर देखने को मिल जाता है। बस यहाँ पर मुझे प्रॉब्लम ये आ रही है कि इसका जो अंडर थाई सपोर्ट है वो थोड़ा सा कम लग रहा है मुकाबले इसके बेस मॉडल के। इसके बेस मॉडल में आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छी स्पेस मिल जाती है, इसकी सीट काफ़ी कंफर्टेबल है, अंडर थाई सपोर्ट भी आपको काफ़ी अच्छी खासी उसमें मिलती है। वहीं इसमें आपको जो है उससे थोड़ी सी कम कंफर्टेबल लगी, उसके मुकाबले देखा जाए तो मुझे थोड़ी सी कंफर्टेबल कम लगी इसकी सीट्स। बाकी सेंटर में आपको कोई भी एसी वेंट और चार्जिंग के पॉइंट्स वगैरह नहीं देखने को मिलते हैं। एसी चाहिए आपको तो इसके एक ऊपर वेरिएंट में जाना पड़ेगा जो कि है एक्स वी वेरिएंट.
और पीछे यहाँ पर आपको मिलता है इसका आर्मरेस्ट, जो कुछ इस तरीके से आप इसको ओपन कर सकते हैं। आप अपना दारू चखना वगैरह आराम से यहाँ पर रख सकते हैं, आगे मोबाइल रख सकते हैं। ऊपर की तरफ यहाँ मिलता है इसका लैम्प, जिसमें आपको ऑरेंज लाइट मिलती है। ग्रिप हैंडल कुछ इस तरीके से आपको दिए गए हैं दोनों साइड। सो ये तो हो गई इसके रेयर कैबिन की बात। अब चलते हैं इसके फ्रंट कैबिन की तरफ। यहाँ पर आपको क्या कुछ फीचर्स मिलते हैं जो इसको बनाते हैं VALUE FOR MONEY कार। सबसे पहले फीचर की बात की जाए जो कि है इसके इलेक्ट्रॉनिक मिरर्स। इसके बेस मॉडल के आप जैसे ही ऊपर आएंगे तो वहां पर आपको मिलती हैं कुछ इस तरीके की बटनें इसके डोर पैड पर, जिसको एक बार ही प्रेस करेंगे तो ये हो जाएगा फोल्ड, दोबारा से प्रेस करेंगे तो ये हो जाता है अनफोल्ड, जो कि इसके बेस वेरिएंट में आपको हाथों से ही अंदर बाहर ऊपर नीचे करना पड़ता है। यहाँ पर मिलता है डोर ओपन क्लोज करने के लिए आपको लीवर, नीचे साइड मिरर एडजस्टमेंट कंट्रोल्स, यहाँ पर power door and window controls, यहाँ पर थोड़ी सी स्पेस मिल जाती है, बॉटल वगैरह के लिए स्पेस नीचे मिल जाती है। साथ ही JBL के साउंड सिस्टम। इसका इंटीरियर आप चेकआउट करेंगे तो काफी सिंपल एंड सोबर सा लगता है। एंड यहाँ पर देखेंगे तो कोई भी आपको की पॉइंट वगैरह नहीं देखने को मिलता है, क्योंकि इसमें मिलता है स्टार्ट एंड स्टॉप का बटन। इस बटन को दो बार ही पुश करेंगे तो इसका इग्निशन हो जाएगा स्टार्ट। दूसरी चीज आप यहाँ देखेंगे तो यहाँ पर आपको ओनली दो ही पेडल्स मिलते हैं, क्योंकि ये है Nissan Magnite Gaza edition, इसमें आपको CVT ट्रांसमिशन देखने को मिलता है। तो ये जो है ऑटोमेटिक कार है, यहाँ पर ओनली आपको लेफ्ट लेग का इस्तेमाल करना है, राइट वाला लेग आप इस डेड पेडल पर रख सकते हैं और स्कूटी के तरीके आराम से इसको चलाइए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसके फ्यूल फिलर को ओपन करने के लिए यहाँ पर आपको एक लीवर मिल जाता है। बोनट को ओपन करना है उसके लिए यहाँ पर एक लीवर दिया गया है, इसको खींचेंगे तो इसका बोनट हो जाएगा ओपन।
ऊपर की तरफ आएंगे तो यहाँ पर मिलता है इसका ट्रैक्शन कंट्रोल का बटन एंड यहाँ पर हेडलाइट लेवलर का बटन।
फ्रंट सीट की बात की जाए तो ये काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट एंड कंफर्टेबल रहने वाली हैं एंड इसमें आपको जो फैब्रिक का टच देखने को मिलता है। ये काफ़ी ज़्यादा चौड़ी है तो इस पर आप आराम से बैठ सकते हैं। साथ ही इसको जो है आप रिक्लाइन डिक्लाइन कर सकते हैं, आगे पीछे भी कर सकते हैं, बट आप इसको अपनी हाइट के अनुसार एडजस्ट नहीं कर सकते हैं। यहाँ पर इसका हेडरेस्ट मिल जाता है जो कि फुल्ली एडजस्टेबल रहने वाला है। इसको करेंगे सबसे पहले पीछे, देन हम आएंगे इसकी ड्राइवर सीट पे। तो ड्राइवर सीट पर बैठने के बाद कुछ इस तरीके का व्यू आपको देखने को मिलेगा। एंड निशान ने ज़्यादातर मुझे लग रहा है ड्राइवर साइड ही फोकस किया है, क्योंकि सारे फीचर जो है ना ड्राइवर की तरफ ज़्यादा फोकस दिख रहे हैं। सबसे पहले इसके इग्निशन को करते हैं स्टार्ट। तो एक बारी पुश करने पर ये गाड़ी हो जाती है स्टार्ट। स्टार्ट होने के बाद इसका जो है सेमी डिजिटल मीटर ऑन हो जाता है, जो कि कुछ इस तरीके का देखने को मिलता है। यही वाला मीटर आपको इसकी बेस वाले मॉडल में भी देखने को मिलेगा। अगर आपको जो है फुल्ली टीएफटी वाला मीटर चाहिए तो उसके लिए आपको इसके सबसे टॉप वेरिएंट में जाना पड़ेगा। फीचर्स की बात की जाए तो इसमें ज़्यादा कुछ फीचर्स नहीं मिलते हैं, नॉर्मल से ही फीचर मिलते हैं, बट सारे काम के फीचर मिलते हैं। जैसे यहाँ पर आरपीएम मीटर मिल जाता है, यहाँ स्पीडोमीटर, यहाँ पर टेम्परेचर की लाइट्स, यहाँ पर जो है फ्यूल बार्स।
नीचे में इसकी सारी इंजन चेक लाइट्स मिल जाती हैं। यहाँ पर एक बटन दिया गया है जिससे इसके फीचर्स को चेक कर सकते हैं, जैसे low battery, trip A, trip B, range, fuel economy, service and tyre pressure वगैरह भी आप यहीं से चेक कर सकते हैं। इस कार में आपको इलेक्ट्रिकली पावर स्टीयरिंग देखने को मिलती है जो कि एडजस्टेबल भी है। यहाँ पर निशान की मैचिंग आपको देखने को मिल जाती है। यहाँ पर मल्टीमीडिया के बटन एंड यहाँ पर कॉल वगैरह कट और म्यूट करने के लिए बटन मिल जाते हैं। क्रोम का ट्रीटमेंट भी आपको इसके स्टीयरिंग पे देखने को मिलेगा। पीछे इसके वाइपर एंड हेडलैम्प्स के कंट्रोल्स मिल जाते हैं। यहाँ नीचे आपको एक जो है लीवर दिया गया है जिसको आप उस तरीके से ओपन करेंगे तो आप इसको जो है टिल्ट वे में एडजस्ट कर सकते हैं, बाकी टेलीस्कोपिक वे में ये एडजस्ट नहीं होती है।
इस कार में आपको कुछ भी अपग्रेड करवाने की ज़रूरत नहीं है, चाहे वो इसकी बाहर की हेडलाइट क्यों ना हो, काफ़ी अच्छी खासी रोशनी है। इसका इंफोटेनमेंट सिस्टम मतलब क्वालिटी जो है ना काफ़ी अच्छी खासी मिलती है, कोई भी स्लो प्रोसेस और हैंगिंग प्रॉब्लम नहीं है। इसमें एप्पल कारप्ले और एंड्रॉयड कारप्ले चलता है। साथ ही इसमें जो JBL का साउंड सिस्टम दिया गया है उसको आप यहीं से इसके म्यूजिक को कंट्रोल कर सकते हैं, इसी से आप जो है तो ये सब चीज़ें हैं ना, ये जो है आफ्टर मार्केट भी उतनी अच्छी नहीं मिलेंगी जो इसमें है। ऊपर की तरफ मिलते हैं इसके सेंटर में दो एसी वेंट्स जो कि पीछे वालों को भी थोड़ी सी ठंडी हवा पहुंचाने में काम आएंगे। साथ ही यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर एक हज़ार्ड का स्विच मिलता है, यहाँ पर सेंट्रल लॉकिंग का स्विच मिल जाता है, यहाँ पर इसके डिफॉगर का स्विच मिलता है। नीचे की तरफ बढ़ेंगे तो यहाँ मिलते हैं एसी के सारे कंट्रोल्स। इसमें जो है एक ऑटो का भी फीचर आपको देखने को मिलता है जो एक्सेल वेरिएंट से स्टार्ट हो जाता है। मतलब गाड़ी जितने पर भी आप सेट करके रखेंगे और इस बटन को दबाएंगे, गाड़ी का जो भी टेम्परेचर होगा वो जो है उसी पे आ जाएगी। यहाँ पर मिलता है इसका सेंसर।
मोबाइल के लिए इसमें यहाँ पर प्रॉपर स्पेस दी गई है। नीचे स्टार्ट स्टॉप पुश बटन और कुछ रखना है चाबी वगैरह तो आप यहाँ पर रख सकते हैं। साथ ही 12 वोल्ट का यूएसबी चार्जिंग पॉइंट मिलता है। यहाँ पर मिलता है कुछ इस तरीके का इसका CVT ट्रांसमिशन गियर लीवर। इसको सबसे आगे करेंगे तो ये पार्किंग मोड में आ जाएगी। यहाँ से रिवर्स, यहाँ से न्यूट्रल, यहाँ से ड्राइव मोड। और ये क्या है बहुत लोगों को तो पता ही नहीं होगा कि एल का मतलब क्या है। तो इसका मतलब होता है लोवेस्ट। जब भी आपको ज़्यादा पावर की जरूरत हो तो आप इस मोड में डाल सकते हैं। यहाँ पर इसका हैंड ब्रेक, यहाँ कप होल्डर प्लस दारू चखने के लिए थोड़ी सी स्पेस। डैशबोर्ड है ना, ये मिलता है black, white and black colour combination के साथ में, जो कि काफी ज्यादा खूबसूरत लगता है देखने में। ग्लव बॉक्स यहाँ पर कुछ तरीके का देखने को मिलता है, इसमें आप अपने गाड़ी के कागज वगैरह रख सकते हैं, बट इसमें जो है ना आपको कोई भी लैंप वगैरह देखने को नहीं मिलता है।
आगे डैशबोर्ड की बात की जाए तो ब्लैक मैट फिनिशिंग के साथ कुछ इस तरीके का एरिया यहाँ पर आपको देखने को मिलता है। विजिबिलिटी आपको काफ़ी अच्छी मिल जाती है।
बम्पर टू बम्पर आप इसको आराम से राइड कर सकते हैं, बस शॉर्ट हाइट पर्सन के लिए थोड़ी सी प्रॉब्लम होगी क्योंकि इसमें सीट हाइट एडजस्टमेंट नहीं दिया गया है, बट चलाते रहेंगे तो यूज टू हो जाएंगे। यहाँ पर माइक की प्लेसमेंट मिलती है, ड्राइवर साइड ओनली मिलता है टिकट होल्डर का ही ऑप्शन। इसके आगे यहाँ मिल जाता है आपको इसका डे नाइट जो है मैनुअल IRVM मिरर। यहाँ मिलते हैं लैम्प्स के बटन को पैसेंजर साइड में मिलता है एक मिरर जो कि इसके बेस मॉडल से ही आपको देखने को मिलता है। इसका इंटीरियर काफी ज्यादा सिंपल एंड सोबर रखा गया है जो इस पे सूट भी कर रहा है। आपको कैसा लग रहा है कमेंट में अपना ओपिनियन जरूर बताइएगा। सो ये तो हो गई इसके इंटीरियर की बात। अब चलते हैं बाहर एंड बात करते हैं इसके सेफ्टी फीचर एंड इसके इंजन के बारे में। सबसे पहले इंजन की बात की जाए तो इसमें आपको जो है वन लीटर पेट्रोल इंजन मिलता है जो कि टर्बो चार्ज के साथ दिया गया है। इसमें आपको थ्री सिलेंडर्स मिलते हैं। पावर एंड फिगर्स की बात की जाए तो 71 bhp के पावर ये इंजन निकालता है एट 6250 आरपीएम पर एंड 96 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलता है एट 3500 आरपीएम पर। इंजन छोटा है बट टर्बो चार्ज के साथ आता है तो पावर आपको अच्छी खासी मिल जाती है। साथ ही ऑटोमेटिक है तो माइलेज ये आपको जो है करीब तेरह से पंद्रह तक का आराम से सिटी में दे देगी। साथ ही अगर इसको आप हाईवे पर चलाते हैं और पंजा आराम से रखते हैं तो ये सत्रह से अठारह तक का माइलेज ये इंजन आपको निकाल कर देगा। सेफ्टी की बात की जाए तो मोटा मोटा मैं आपको बता देता हूँ, इसमें ABS with PVD, central locking, power door lock, child safety lock, engine immobiliser, crash sensor, four star safety rating plus दो एयरबैग्स भी इसमें आपको देखने को मिलेंगे। बहुत सी ऐसी कार होती हैं जो सेफ्टी पे ध्यान देती हैं, देन फीचर्स पे ध्यान नहीं दे पाती हैं, और जो फीचर्स और फ्यूल इकोनॉमी पे ध्यान देती हैं देन वो उतना सेफ्टी पे ध्यान नहीं दे पाती हैं। बट magnite ने सब कुछ बैलेंस किया है। चार नंबर स्टार रेटिंग भी कम नहीं होती है। It's a very safe car. Features जो मैं मिस कर रहा हूँ इसमें वो है इसका सनरूफ। इसमें क्या इसके टॉप मॉडल में भी कोई सनरूफ वगैरह नहीं दिया गया भाई, छोटा मोटा भी नहीं दिया गया। अब तो हर कार में देखने को मिल रहा है, जैसे क्रेटा हो गई, सेल्टॉस हो गई, इवन टाटा ने भी अपनी पंच में अब सनरूफ ऐड कर दिया है। भले ही छोटा हो कम से कम ऐड तो होना चाहिए। तो ये चीजों पे थोड़ा सा निशान को ध्यान देना चाहिए। कलर जैसे व्हाइट, ब्लैक, ब्राउन, सिल्वर और रेड जैसे कलर ऑप्शन यहाँ पर अवेलेबल हैं। तो आप भी अगर magnite लेने का प्लान कर रहे हैं तो आप विजिट कर सकते हैं ड्रीम निशान जो कि पड़ता है वीआईपी रोड लखनऊ में। उम्मीद है इस वीडियो के जरिए मैंने आप तक अच्छी खासी इन्फॉर्मेशन पहुंचा दी हो। जानकारी कुछ भी काम की हो तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना एंड चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब करके जरूर जाना, नहीं तो इन फ्यूचर आप बहुत सी न्यू कार एंड बाइक्स की अपडेट को मिस करने वाले हैं। सो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए have a good day and safe ride.